हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम ऐसे तीन ElectricCar के बारे में बात करेंगे जो अपने सेगमेंट में एक से बढ़कर एक हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं सिद्धार्थ कुमार और आप सभी का EV Hindi में स्वागत है। तो दोस्तों, वो तीन ElectricCar हैं mahindra XUV 400 EV, Tata Nexon ev और MG ZS EV। वैसे तो MG ZS EV का प्राइस थोड़ा ज़्यादा है इन दोनों कार के कंपैरिजन में, बट कंपटीशन तगड़ी देती है। तो सबसे पहले बात करते हैं कौन सी कार बड़ी है और कौन सी कार कॉम्पैक्ट है। तो दोस्तों, तीनों कार में से नेक्सॉन सबसे कॉम्पैक्ट कार है और सबसे लंबी कार की बात करें तो MG ZS EV है। अब दोस्तों बात करते हैं इन कार के की के बारे में। तो XUV 400 में lock, unlock, boot space opening और फिजिकल की देखने को मिल जाएगा, जबकि nexon ev के चाबी में आपको lock, unlock, light, boot space opening देखने को मिलेगा। MG ZS EV में lock, unlock, boot space opening का फीचर देखने को मिलेगा। Ground clearance XUV 400 का 180 एम एम का है। Nexon EV Max में आपको 190 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलेगा, जबकि MG ZS EV में सबसे कम एक सौ सतहत्तर एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलेगा। तीनों ही कार में प्रोजेक्टर लाइट दिया गया है। Nexon EV Max और XUV 400 में आपको हेलोजन येलो कलर लाइट देखने को मिलेगा, जबकि MG ZS EV में projector LED light white colour का लाइट देखने को मिलेगा। तीनों ही कार में Nexon EV ही एक कार है जो फॉग लैंप ऑफर करती है। तीनों ही कार में सबसे ज़्यादा बूट स्पेस XUV 400 के पास है 378 लीटर का। Nexon EV Max में आपको 350 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलेगा। इंटीरियर की बात करें तो सबसे premium interior MG ZS EV का है और बिल्कुल प्रीमियम फील आएगा आपको। अब बात करें XUV 400 और Nexon EV Max का इंटीरियर के बारे में, तो दोनों का इंटीरियर बिल्कुल ही सेम है, बट सीट की क्वालिटी की बात करें तो XUV 400 का सीट क्वालिटी अच्छा है और आपको बैठने में काफ़ी कंफर्टेबल फील होगा। अब बात करते हैं इन कारों के battery, range, charging time, motor power के बारे में। तो XUV 400 में आपको 39.5 किलोवाट आवर का बैटरी देखने को मिल जाता है, जबकि Nexon EV में आपको 40.5 किलोवाट आवर का बैटरी देखने को मिलेगा और MG ZS EV में आपको 50.3 किलोवाट आवर का बैटरी देखने को मिलेगा। रेंज की बात करें तो सबसे ज़्यादा range MG ZS EV offer करती है और 461 किलोमीटर का रेंज ऑफर कर रही है। उसके बाद आपको XUV 400 में रेंज देखने को मिलेगा जो कि 456 किलोमीटर का है और Nexon EV में आपको चार सौ तिरपन किलोमीटर पर चार्ज की रेंज देखने को मिलेगी। पावर के मामले में XUV 400 में सबसे ज़्यादा पावर देखने को मिलता है जो कि 148 bhp का है। Nexon EV में आपको 141 bhp का और MG ZS EV में आपको 143 bhp का देखने को मिलेगा। इसी कारण से XUV 400 का पिकअप सबसे अच्छा है। टॉप स्पीड के मामले में बात करें तो टॉप स्पीड के मामले में MG ZS EV जीत जाती है और उसमें आपको टॉप स्पीड 175 किलोमीटर पर आवर की देखने को मिलेगी। उसके बाद XUV 400 में आपको देखने को मिलेगा 150 किलोमीटर पर आवर की और सबसे कम आपको Nexon ev max में देखने को मिलेगा 140 किलोमीटर पर आवर की। अब चार्जिंग टाइम के बारे में बात कर लेते हैं कि घर के चार्जर से चार्ज होने में ये गाड़ियाँ कितनी टाइम लेती हैं। तो Nexon ev max आपको लगभग 15 घंटे ले सकती है फुल चार्ज होने में। MG ZS EV आपको 9 घंटे के करीब ले सकती है फुल चार्ज होने में, जबकि XUV 400 13 घंटे फुल चार्ज होने में लेती है। अब बात करते हैं इन गाड़ियों के फीचर के बारे में। तो शुरू करते हैं XUV 400 EV से। तो इसमें आपको 6 एयर बैग देखने को मिलेंगे, इलेक्ट्रॉनिक सनरूफ देखने को मिलेगा, रियर पार्किंग कैमरा देखने को मिलेगा, 16 इंच का डायमंड कट एलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे आपको, क्रूज कंट्रोल सिस्टम भी आपको देखने को मिलेगा, जीपीएस ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिलेगा, नेविगेशन देखने को मिलेगा और भी ज़्यादा फीचर हैं जो देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं Nexon EV Max के बारे में। इसमें आपको 2 एयर बैग्स देखने को मिलेंगे, इलेक्ट्रॉनिक सनरूफ देखने को मिलेगा, वायरलेस चार्जिंग फोन सिस्टम देखने को मिलेगा, 7 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम भी देखने को मिलेगा, एयर प्यूरीफायर देखने को मिलेगा, 8 स्पीकर हार्मर सिस्टम देखने को मिलेगा, electronic parking brake with auto hold देखने को मिलेगा और भी बहुत प्रकार के फीचर देखने को मिलेंगे जिनके बारे में बताना थोड़ा मुश्किल है। अब बात करते हैं MG ZS EV के बारे में। इसमें आपको 7 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलेगा, पैनोरमिक सनरूफ देखने को मिलेगा, वायरलेस फोन चार्जिंग सिस्टम देखने को मिलेगा, 10 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा, 6 स्पीकर देखने को मिलेंगे, electric parking brake with auto hold के साथ ये गाड़ी आती है। इन गाड़ियों के वारंटी के बारे में बात करें तो XUV 400 में आपको 3 साल की वारंटी और अनलिमिटेड किलोमीटर का वारंटी देखने को मिलेगा और इसे आप एक्सटेंड करके 8 साल और 1.6 लाख किलोमीटर तक करा सकते हैं। Nexon EV Max में भी आपको 3 साल और 1,25,000 किलोमीटर का बैटरी और मोटर का वारंटी देखने को मिलेगा और इसे भी आप एक्सटेंड करा के 8 साल और 1,60,000 किलोमीटर तक करा सकते हैं। MG ZS EV में आपको 5 साल और अनलिमिटेड किलोमीटर का बैटरी और मोटर की वारंटी देखने को मिलती है। प्राइस की बात करें तो XUV 400 EV और Nexon EV Max का प्राइस लगभग 16 लाख से स्टार्टिंग होता है, जबकि MG ZS EV का स्टार्टिंग प्राइस 23.5 लाख के करीब है और ये प्राइस एक शोरूम प्राइस है। इनके अलावा आपको रोड टैक्स, इंश्योरेंस का अलग से पैसा देना पड़ेगा। तो ये था ये तीन गाड़ियों का कंपैरिजन। इससे आप आसानी से समझ सकते हैं कि कौन सी गाड़ी आपके लिए अच्छी होने वाली है। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद कौन सी गाड़ी आपको अच्छी लग रही है। चलिए यहीं पर वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और किसी भी प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और ऐसे ही EV रिलेटेड जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल EV Hindi को सब्सक्राइब करें। Go green, go electric.